धन्यवाद अद्धक्ष महादय जी, मैं सदन में एक गंबीर भी शाय रखना चाता हूँ जो मुझसे सम्वन्दित है पस्चिम बंगाल के प्रसासन द्वारा इस्थानी राजिसरकार की निद्देश के मादन से प्रतिदीन नियम कानून का उलंगन करती हूए शांतिय वस्ता भंग हो रही है मादय दिनंग 17.3.2020 को रात में लगबग एक से दो बज़े के बीच में राजिसरकार के प्रसासन बिना किसी सुचना के हमारे अबास ठाकूर बारी में लगबग आट से दस प्रसासन की गारी जबरन घर में घुश कर हमारे घर से सामान लूट लिया गया है और हमारे कारसंचलक और कुछ मतुआ भाक लोगों को बंदी बना गया है रसासन के दुआरा हमारे घर और परिवार के सदर्शों को अब सब्द और मरने की धमकी दी जा रही है साथ ही अन्न परिवार को अन्न परिवार के सदस्ट को अंदर करने की विचार चल रही है मादाय इसके साथ उजबेंगल पोलीस मेरे घर के सामने गेराबंदी करके रखे हैं जिसे ना कोई बाहर आ पार आ है और अंदर भी कोई नहीं जा पार आ है सर तो ये घटना पहली बार नहीं है जब भी मैं दिल्ली सांसदिय कारकाल में आता हूँ हमेशा राज्यस पुरसासन ने हमारे परिवार के उपर अत्ताचर करते हैं जिसके बज़े से पूरे हमारे परिवार के अंदर एक जर का महल पैदा हुआ है तर मैं ये कहिना चाहता हूँ बहुत दूख के साथ ये कहिना चाहता हूँ कि एक सांसद के साथ अगर ऐसा होता है तो आम नागरिक कैसे बिता रहा है आपको थोड़ा सा इस बिशय को बिशय में आपको बोलना चाहता हूँ एक बात है जो वेस बेंगल के आम नागरीक आप जो सोच रहे हैं कि एक समाई था जब डाकु आके घर में लूट लेता था लेकिन आप इतना डर पैदा हुआ है कि पुलिस प्रसाशन उसका बहुत जवर्दस करके गारी लेकर आके घर लूट के ले जाता है डखायती कर लेता है ये बात आपके संग्यान में लाना चाहता हूँ और इस विशाई को सुरक्षा देने के लिए आप थोड़ी किपा करें इस बात को लेके मैं मेरा बात समाब करता हूँ धन्वाद अदक्समादाजी